आजकल इधर उधर जाने का मन भी नहीं है कि वीडियो इधर से बनाओ, उधर से बनाओ, कुछ नहीं है ऐसा। अपने घर से बनाऊँगी और आप लोगों के लिए वीडियो तो बनाती रहूँगी, क्योंकि मेरे से ज़्यादा परेशान मेरी यूट्यूब फैमिली के भाई बहन हैं और काफ़ी भाई बहनों के ऐसे कमेंट भी आ रखे थे कि बहन वीडियो बनाते रहना और हम करे भेजी बहन को सम्मान। जख बिराला भैयू जुग राजी जब सुख रहता है तो तब तो सभी लोग कीर्तन भजन करते हैं, लेकिन सच कहूँ तो ना मैं सुख में मैंने इतना कभी भी माता रानी का भजन नहीं किया होगा। ऊपर माँ का मंदिर है, नीचे गंगा बहती है। ऊपर माँ का मंदिर है, नीचे गंगा बहती है। जय श्री कृष्णा, राधे राधे, जय माँ धारी, जय माँ नारी, जय बाबा केदार। सबसे पहले आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्ते। मेरा नाम है Arti Rawat, मेरा गांव है रुद्रप्रयाग ज़िले के खूबसूरत गांव पाली सिमली से। तो अभी आज की वीडियो की शुरुआत भी हो रही है पहाड़ के इन खूबसूरत नज़ारों से। कल तक तो बारिश थी और आज प्यारी सी धूप खिली हुई है। आज का मौसम अभी बहुत ज़्यादा खूबसूरत और सुहाना हो गया है, क्योंकि कल दिन भर बारिश थी, परसों भी, और सामने वाली पहाड़ी पे अभी भी कोहरा लगा हुआ है और मेरे ठीक सामने पे कंडाली गांव इस तरह से दिख रहा है और अभी आज प्यारी सी धूप खिली हुई है। तो इन पहाड़ों का खूबसूरत नज़ारा कुछ इस प्रकार से दिख रहा है। पहाड़ी क्षेत्रों में जहाँ ज़्यादा पहाड़ी एरिया होगा वहाँ पे तो बिल्कुल बर्फ़ गिर चुकी है, क्योंकि दो दिन से यहाँ पे लगातार बारिश थी, परसों भी, कल भी, कल दिन में भी, रात को भी, पूरे दिन और रात बारिश थी, तो बहुत ही ज़्यादा बर्फ़बारी हुई है। लेकिन यहाँ पे नहीं होती है क्योंकि ये मतलब गर्म इलाका है, तो जहाँ पे ज़्यादा ठंडा इलाका रहता है वहाँ पे तो बिल्कुल बर्फ़ जमी हुई है। और जब बर्फ़ पड़ती है तो बर्फ़ गिरने के तुरंत बाद धूप भी तेज़ की खिलती है। तो देख रहे होंगे अभी सामने से मेरे मुंह पे भी घाम चमक रहा है, तो बहुत ज़्यादा धूप लगी हुई है। और आजकल ना सभी भाई बहन लगातार मुझे अपने कमेंटों के माध्यम से मेरी वीडियो पे मेरे परिवार के हाल चाल पूछ रहे हैं, तो मैं आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ। और अभी ठीक तो क्या ही बोलूँ, पर यहाँ तक जो भी है तो ठीक है, पर अभी मतलब इतना वो नहीं हूँ मैं। अभी बहुत दुख से, अभी बहुत ज़्यादा बड़ी, बहुत बड़ी तपस्या हमें करनी होगी, माता रानी की बहुत बड़ी भक्ति हमें करनी होगी, तब जाके मतलब वो खुशी वापस आ सकती है। अभी अभी मेरी फ़ोन कॉल पे बात हुई थी तो हाल चाल पूछी, लेकिन उस इंसान से अभी भी मेरी बात नहीं हुई। जो साथ में हैं और लोग उनसे बात हुई है। अगर इतना सही होता तो बात करता खुद, लेकिन मेरे से कुछ बात नहीं हुई है। तो मैं माता रानी से प्रार्थना करती हूँ बहुत ही जल्दी उसकी बात मेरे से हो जाए।
तब मतलब एक तसल्ली हो जाएगी, क्योंकि मैं भी घर पे हूँ, मैं हॉस्पिटल में नहीं हूँ, मैं घर पे हूँ। तो जब इंसान दूर रहता है और सामने वाला तो तसल्ली देने के लिए भी बोल रहा होगा कि सही है सही है सही है, लेकिन चलो यहाँ तक है जो सही है, आप लोगों की दुआ, माता रानी का आशीर्वाद और जो वहाँ पे हॉस्पिटल में डॉक्टर हैं उन बेचारों की दवा का असर धीरे धीरे हो रहा है। भगवान के घर में देर है, अंधेर नहीं। हमने भी किसी का बुरा नहीं किया है तो भगवान भी हमारे साथ बुरा नहीं होने देगा। और इतने सारे भाई बहनों का प्यार और आशीर्वाद और मेरे परिवार के लिए जो आप लोग लगातार दुआ दे रहे हैं अपने कमेंटों के माध्यम से मैं देख रही हूँ, और काफ़ी लोग फ़ोन कॉल भी कर रहे हैं और मैं कई लोगों की कॉल समय पे उठा भी नहीं पा रही हूँ क्योंकि बहुत ज़्यादा परेशान हूँ, बहुत ही ज़्यादा, क्या ही बोलूँ। और जिस दिन मेरी बात हो जाएगी उस दिन मुझे ऐसा लगेगा कि हाँ, उस दिन मेरा मन ऐसा होगा कि हाँ आज ठीक है। उस दिन आप लोगों के सामने एक अंदाज में, एक अलग ही अंदाज में, एक नई खुशी के साथ, नई हंसी के साथ वीडियो बनाऊंगी। लेकिन तब तक मन उदास है, मेरा ही नहीं मेरी यूट्यूब फैमिली का मन भी बहुत उदास है। आजकल इधर उधर जाने का मन भी नहीं है कि वीडियो इधर से बनाओ उधर से बनाओ, कुछ नहीं है ऐसा, अपने घर से बनाऊंगी और आप लोगों के लिए वीडियो तो बनाती रहूँगी, क्योंकि मेरे से ज़्यादा परेशान मेरी यूट्यूब फैमिली के भाई बहन हैं। और काफ़ी भाई बहनों के ऐसे कमेंट भी आ रखे थे कि बहन वीडियो बनाते रहना और हाल चाल हमें देते रहना। तो अपने लिए ना सही, आप लोगों के लिए मैं वीडियो हमेशा डाल रही हूँ, नहीं तो मेरा वीडियो बनाने का बिल्कुल मन नहीं है। जिन लोगों को पता होगा कि ये आजकल मतलब किस दुख से गुजर रही है तो वो ज़रूर बोलेंगे कि हाँ सच में उसका मन बिल्कुल नहीं होगा। लेकिन आप लोगों के खातिर, क्योंकि आप लोग भी परेशान हो रहे हैं मेरी दुख से, आप लोग भी बहुत ज़्यादा दुखी हो रहे हैं। इतना सारा प्यार, इतने ढेर सारा आशीर्वाद और इतनी ज़्यादा दुआएं आप लोगों ने दी हैं कि आप लोगों की दुआओं का असर बहुत ही ज़्यादा मेरे परिवार पे हो रहा है। और जब सब सही हो जाएगा तो फिर भी मैं वीडियो बना के आप लोगों के साथ शेयर करूँगी वो वीडियो भी कि आप सब सही हो गया है। तो फिर जब इंसान सुखी रहता है तो सुखी की तो कुछ अलग ही बात है, लेकिन सुख में इंसान साथ दे ना दे, लेकिन दुख में आप लोगों ने मेरा इतना ज़्यादा साथ दिया है, इतना ज़्यादा हौसला बढ़ाया है कि मतलब मैं टूट ही चुकी थी, लेकिन आपने मेरा हौसला बढ़ाया कि मुझे इतनी हिम्मत दी कि मैं आप लोगों के लिए वीडियो तक बना रही हूँ, नहीं तो मेरी हिम्मत ही टूट गई थी, मैं वीडियो भी नहीं बनाती।
तुम न करे भेजिए बहनी को सम्मान, जख बिरला भयूं जुग राज़ी रयनु।
सच कहें तो सुख की घड़ी में भगवान को कोई इतना याद नहीं करता है जितनी दुख की घड़ी में करता है। जैसे कि मैं आजकल रात और दिन हमेशा माता रानी के नाम का जाप कर रही हूँ। माता रानी पे पूरा भरोसा है मेरा कि सब जल्दी से जल्दी सब कुछ माता रानी ठीक करेगी। तो सभी लोग मेरे साथ माता रानी का जयकारा आप लोग भी बोलेंगे, मैं भी बोलूँगी। इस बुरे वक्त में आप सभी लोग अपना साथ बनाए रखेंगे। सच में दिल से सभी लोग मेरे परिवार के लिए इस वक्त दुआ ज़रूर मांगना। तो चलो माता रानी का भजन शुरू करते हैं। जब सुख रहता है तो तब तो सभी लोग कीर्तन भजन करते हैं, लेकिन सच कहूँ तो ना मैं सुख में मैंने इतना कभी भी माता रानी का भजन नहीं किया होगा। सुख के टाइम पे जितना मैं आजकल दिन भी और रात भी माता रानी का नाम जप रही हूँ, रट रही हूँ, और वो दिन और वो रात मेरी नहीं गुजर रही है। जब तक मैं माँ का नाम नहीं ले रही हूँ तब तक आँखों में नींद नहीं। और माँ का भजन करने से ना एक सुकून जैसा महसूस हो रहा है कि हाँ सब कुछ अच्छा होने वाला है। तो आज मैं फिर से धारी माँ का जयकारा लगाऊंगी और आप लोग भी ज़रूर मेरे साथ जब वीडियो देखेंगे तो ज़रूर माता रानी से एक दुआ ज़रूर मांगना, अपने लिए भी और मेरे परिवार के लिए भी, कि सब ठीक हो जाए माता रानी जल्दी से जल्दी। तो चलो करते हैं भजन की शुरुआत। धारी माँ का जयकारा मिलके लगाएंगे, धारी माँ का जयकारा मिलके लगाएंगे। जो भी पुकारे माँ को पार लग जाता है, जो भी पुकारे माँ को पार लग जाता है। ऊपर माँ का मंदिर है, नीचे गंगा बहती है। ऊपर माँ का मंदिर है, नीचे गंगा बहती है। मैंने तेरे लिए माता बिंदिया मंगाई है, जो भी पहनाए माँ को पार लग जाता है। धारी माँ का जयकारा मिलके लगाएंगे, जो भी पुकारे माँ को पार लग जाता है। आप लोगों को विश्वास हो ना हो, लेकिन मुझे पूरा भरोसा है, जो भी माता रानी का गुणगान सच्चे मन से, सच्चे श्रद्धा भक्ति से माँ का जयकारा लगाता है, वो भक्त ज़रूर पार होता है। जैसे कि उदाहरण के तौर पे मैं खुद हूँ इस वक्त कि माँ ने मुझे कितना भरोसा दिया, मैं बता नहीं सकती हूँ, मैं अपने शब्दों में बयां नहीं कर सकती हूँ। और जब भी मैं माँ का भजन कर रही हूँ तो थोड़ा थोड़ा असर हो रहा है। तो मुझे लग रहा है कि माँ अपने भक्त की विनती ज़रूर सुन रही है। तो आप लोग भी धारी माँ का जयकारा ज़रूर गाइए और पूरा भजन भी कभी टाइम मिलेगा तो गाऊँगी। इस वक्त तो गा भी नहीं सकती हूँ, मन ही नहीं कर रहा है, लेकिन माँ का भजन है तो मैं गाऊँगी, मैं गाती रहूँगी हमेशा। वीडियो बनाने का वीडियो बनाने का तो आजकल बिल्कुल मन नहीं कर रहा है, लेकिन जो लोग वहाँ पे हैं तो वो बोल रहे हैं थोड़ा स्वास्थ्य में सुधार है, लेकिन जब मैंने फ़ोन किया तो उसके फ़ोन पे उसने बात नहीं की, क्योंकि अभी बात नहीं कर पा रहा है तो ज़्यादा कुछ नहीं बोल सकती हूँ अभी। लेकिन जैसे भी हाल चाल मुझे मिलेंगे तो आप लोगों को अपनी वीडियो के माध्यम से शेयर ज़रूर करूँगी और आप लोग ज़रूर दुआ करना, ज़रूर अपना आशीर्वाद बनाए रखना। तो ठीक है, अब आज की वीडियो को यहीं पे क्लोज़ करती हूँ। आप लोग अपना प्यार और आशीर्वाद बनाए रखना। तब तक के लिए जय देवभूमि उत्तराखंड, जय माँ धारी, जय माँ काली, जय माँ नारी, जय माँ कुष्मांडा, जय हो वीर क्षेत्रपाल।